यात्रियों की तुल्ला करें यहां पर हो रही समस्याओं से तो आपको जमीन आसमान का आंतर देखने को मिल जाएगा यात्रियों की संख्याद दिन पर दिन बढ़ रही है लेकिन यहां पर समस्याओं भी है उसी के साथ बढ़ रही है और दोस्तो इनी में से एक बड़ी समस्याओं दरभंगा एरपोर्ट के बाहर इस्तित सरक्त से लेके दरभंगा एरपोर्ट के टर्मिनल भवन तक जाने की है दोस्तो यदि कोई वैक्ती सामान ये मौसम में जे जाना चाहे तो उसके ज्यादा मुश्किल नहीं होगी लेकिन यदि कोई वैक्ती वर्षा के दिनों में या फिर कड़क धूप में दरभंगा एरपोर्ट की सरक्त से वहाँ के टर्मिनल भवन तक जाना चाहे तो उसके लिए काफी मुश्किल हो जाता है लेकिन दोस्तो अब ये मुश्किल खत्म हो जाएगी क्योंकि दरभंगा एरपोर्ट प्रसासन के दौरा सरक्त से लेके मुख्य द्वार तक पहले फेज में शेड लगाने का जो काम है उसे चालू कर दिया जाएगा और दोस्तो इस मेहने के अंद तक इसे खत्म भी कर दिया जाएगा जैसा कि मीडिया रिपोर्ट से बता रही ह और फिर यहाँ पे दूसरे फेज के अंतरकत मुख्य द्वार से लेके टर्मिनल भुवन तक का काम किया जाएगा त्योंकि अगले मिन निश्टित रूप से खत्म हो जाएगा और जिसके बाद दरभंगा एरपोर्ट की जो एक बड़ी समस्या है वो भी खत्म हो जाएगी